तो बच्चों जैसे कि आपको दिख रहा है बच्चों, क्लास 12th अपन आज स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों। और क्लास 12th, 12th का जो अपन ने बच्चों पहली एक्सरसाइज उठाई है वो अपन ने उठाई है बच्चों matrix, है ना बच्चों। हिंदी में अपन इसको बोलते हैं बच्चों आव्यूह। क्या बोलते हैं अपन हिंदी में इसको? आव्यूह, ठीक है बच्चों। और बच्चों ये जो लेक्चर होता है जनरली ये छः लेक्चर में बच्चों इसको आव्यूह को अपन फिनिश करते हैं, छः दिन इसको ऊपर अपन आ, इस आव्यूह को देते हैं ना बच्चों। लेकिन अपन अब बच्चों तीस तीस मिनट के वीडियो बनाएँगे तो ये ग्यारह लेक्चर अपन में लेक्चर नंबर एक से लेकर लेक्चर नंबर ग्यारह तक अपन इसको आ, पूरे को डिटेल में डिस्क्राइब करेंगे as a IIT point of view से, ठीक है बच्चों। तो बच्चों देखो, मैं आव्यूह जो होता है बच्चों, अपन जब इसको आ, हिंदी में आव्यूह बोलते हैं तो इसका मतलब क्या होता है बच्चों? आव्यूह का मतलब आ प्लस व्यू। देखो बच्चों आव्यूह जो है ना बच्चों, आव्यूह इसको यदि अपन आ, करते हैं थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के लिए तो अपन इसको बोलेंगे आ प्लस व्यू। व्यू बच्चों अपन को एक व्यू बनाते हैं ना बच्चों, व्यू बनाना कुछ अपन एक चक्रव्यूह बनाना है ना बच्चों, तो व्यू बनाना यानी चक्रव्यूह बनाना। आय आ का मतलब बच्चों अपन यहाँ से निकालेंगे आयताकार, है ना बच्चों, क्या निकालेंगे? आयताकार। तो आयताकार और व्यू बनाना, क्या बनाना बच्चों? आयताकार व्यू बनाना। किसका बनाना? अवयवों का। किसका बनाना? अवयवों का, अवयवों का आयताकार व्यू बनाना, बनाना है ना बच्चों। ये क्या कहलाता है अपना? आव्यूह कहलाता है, ठीक है बच्चों। तो ये चीज़ समझ में आई है बच्चों आपको, है ना बच्चों। अब देखो बच्चों, आ, मैथ में आव्यूह का सिद्धांत जो है वो किसने प्रतिपादित किया, कैसे किया, क्या विचार था? तो बच्चों ये तो आईआईटी पूछता नहीं है कभी भी बच्चों ना, लेकिन फिर भी अपन अंडरस्टैंडिंग के लिए, क्योंकि आप, आप पहली बार पढ़ रहे हो बच्चों, आ, और जो बच्चे पढ़ चुके हैं उनको भी पता लग जाएगा कि किसने किया है, क्योंकि अपन को तो आम खाना बेटा, गुठली क्या गिनना है ना बच्चों। तो ये सिद्धांत अपन लगाते हैं, लेकिन चलो कोई बात नहीं, आज अपन गुठली भी गिन लेते हैं, क्या है बच्चों। तो बच्चों ऑर्थर केली, ऑर्थर केली, तो बच्चों ऑर्थर केली जो गणित के जो साइंटिस्ट थे, गणितज्ञ थे बच्चों, इन्होंने समीकरण को हल करते समय, समीकरणों को, समीकरणों को हल करते समय हल करते समय ये आव्यूह सिद्धांत का क्या करा बच्चों, प्रतिपादन किया। आव्यूह सिद्धांत का, आव्यूह सिद्धांत का प्रतिपादन किया। यानी इनके बच्चों हो सकता है समीकरण को हल करते समय आर्थर केली के मन में उस समय महाभारत का विचार आ गया बच्चों, कैसे एक चक्रव्यूह का निर्माण किया है ना बच्चों, जिसमें अर्जुन फंसा बच्चों, है ना। तो ऐसे ही आर्थर केली ने भी सोचा कि क्या अपन अवयवों का भी एक ऐसे व्यू बना सकते हैं क्या, तो उन्होंने ऐसा करा और उन्होंने सफलता पाई इसमें बच्चों, ठीक है, आर्थर केली ने, ना बच्चों। अब <clears throat> जो इन्होंने ये बच्चों आव्यूह सिद्धांत जो बना दिया ना बच्चों, अब ये कौन कौन सी ब्रांच में यूज में आने लगे, तो देखो बच्चों गणित के में ही कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी अपन इसका यूज में लेते हैं ना बच्चों, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है ना बच्चों, एलजेब्रा, एलजेब्रा में अपन यूज में लेते हैं बच्चों। अच्छा बच्चों जो केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में जो अपने केमिकल एनालिसिस होता है ना बच्चों, तो केमिकल एनालिसिस करने के लिए भी अपन क्या लेते हैं, आव्यूह यानी matrix का ही यूज में लेते हैं। फिर बच्चों फिजिक्स जो हो गया, फिजिक्स, तो बच्चों देखो फिजिक्स में तो आप फैमिलियर ही हो, फिजिक्स में आपने वेक्टर पढ़े होंगे बच्चों, A A vector cross B vector ना बच्चों, आपके सर ने ऐसा कुछ बताया होगा, I cap J cap K cap बना के, है ना बच्चों। यहाँ आपने जो भी वैल्यू रखेंगे two three one minus one zero minus one three zero, ये ले लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो ऐसे सर ने बताया ना बच्चा बच्चों, तो ये क्या है ये बच्चों, ये है सारणिक, ये क्या है बच्चों, सारणिक। अच्छा बच्चों ये जो सारणिक और आव्यूह, बच्चों आव्यूह का अपन सारणी निकाल सकते हैं, लेकिन बच्चों देखो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, जो आव्यूह और सारणिक जो होता है ना बच्चों, ये आर्थर केली ने जिस समय ये प्रतिपादित किया ना बच्चों, तो सबसे पहले उन्होंने आव्यूह सिद्धांत बनाया, फिर आव्यूह सिद्धांत बनाया तो अवयवों को क्या करा उन्होंने, एक व्यू में बनाया, एक चक्रव्यूह में फंसा दिया बच्चों। फिर बाद में जब उन्होंने चक्रव्यूह में फंसा दिया तो कई चक्रव्यूह तो ऐसे ऐसे ही बने बच्चों जिसका एक मान निकल सकता है बच्चों, है ना। तो वो जो मान निकल सकता है ना, उसको उन्होंने क्या बोल दिया, सारणिक बोल दिया। क्या बोल दिया बच्चों उन्होंने, सारणिक। अभी बच्चों देखो आपको ऐसा लग रहा होगा मास्टर चाइनीज बोल रहा है बच्चों, है ना। तभी वक्त के साथ धीरे धीरे अपन ये सब कुछ समझ जाएंगे, क्या सारणी, क्या आव्यूह, क्या है ये, है ना बच्चों। लेकिन ये तो आपने पढ़ रखा है बच्चों सान, हाँ गुरुजी ये तो अपन ने पढ़ा है बच्चों, है ना। तो जब अपन ये निकालते हैं ना बच्चों, तो क्या आता है अपने पास, एक मान आता है बच्चों। क्या आता है, एक मान, है ना बच्चों। तो ऐसे बच्चों देखो I cap J cap K cap दो तीन एक माइनस एक तीन जीरो, ये सब क्या है, अवयव है। और इन अवयवों को अपन ने अरेंज कर दिया। क्या कर दिया बच्चों, इनको अरेंज कर दिया ना। तो एक आयताकार व्यू में अरेंज करा ना बच्चों। यदि मैं इनका मान नहीं निकालूं, मैं केवल इनको अरेंज ही करके छोड़ दूं, तो तो ये बनेगा आव्यूह, जिसको अपन ऐसे बॉक्स से दिखाते हैं बच्चों, ठीक है। लेकिन मान लो मुझे इसका मान, I am interested to find out these value, है ना, तो अपन इनके ये अवयवों की वैल्यू निकालने में इंटरेस्ट रखते हैं, तो फिर अपन किसको रिकॉल करेंगे, सारणिक को, डिटर्मिनेंट को, ठीक है बच्चों। तो अपन तो A cross A vector cross B vector में अपन अरेंज करके थोड़ी रखना है अपन को, भाई अपन को इसको बनाना भी था है, खाना भी था है, तो अपन क्या करेंगे, सारणिक के लेके इसका वैल्यू निकालते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये अपने पास डिफरेंस आया। और सारणिक को अपन किससे, एक सिंपल बच्चों इससे अपन डिनोट करते हैं सारणिक को, है ना, सारणिक को। लेकिन आव्यूह को अपन किससे डिनोट करते हैं, आव्यूह को एक आयताकार बॉक्स से भी करते हैं बच्चों, या अपन ऐसे भी करते हैं बच्चों, और ये डबल डंडे ऐसे लगा के भी अपन आव्यूह को रिप्रेजेंट करते हैं। ये आव्यूह का नोटेशन हो गया। तो बच्चों अब अपन बात करेंगे आव्यूह की परिभाषा, डेफिनेशन, है ना। तो डेफिनेशन क्या होती है बच्चों, डेफिनेशन ऑफ matrix. तो बच्चों matrix की जो डेफिनेशन होती है वो अपन क्या बोलेंगे कि पंक्ति और स्तंभ में, पंक्ति और स्तंभ में किसी सुनिश्चित, किसी सुनिश्चित क्रम में व्यवस्थित, क्रम में व्यवस्थित, है ना बच्चों, किसी सुनिश्चित क्रम में व्यवस्थित संख्याओं या अवयवों, है ना बच्चों, कुछ भी बोलो उसको, संख्याओं या अवयवों, है ना, पंक्ति और स्तंभ में किसी सुनिश्चित क्रम में व्यवस्थित संख्याओं या अवयवों जो आयताकार व्यू, जो आयताकार व्यू में लिखी हो, जो आयताकार व्यू में लिखी हो, है ना बच्चों, क्या कहलाती है, matrix कहलाती है। ठीक है बच्चों, बहुत सिंपल सी बात कर रहे हैं बच्चों अपन, बहुत सिंपल सी, है ना। तो देखो बच्चों <clears throat> पंक्ति और स्तंभ में, है ना बच्चों, पंक्ति जो भी अवयव है ना अपने पास, उन सबको क्या करना है, एक सुनिश्चित क्रम। बच्चों ये जो सुनिश्चित क्रम होता है ना बच्चों, यानी अपन एक वेल डिफाइंड है ना अरेंज होता है ना बच्चों, उसी में, है ना। जैसे आयताकार जो अपन बनाते हैं ना बच्चों, जैसे मुझे एक बॉक्स बनाना है आयताकार, तो जैसे ये अपन जो बॉक्स बनाते हैं ना बच्चों, एक सुनिश्चित क्रम से, जैसे यहाँ से ऐसे स्टार्ट किया, फिर ऐसे बनाया, फिर ऐसे बनाया, फिर ऐसे ऐसे यूँ ऐसे ऐसे बनाया ना बच्चों। तो ये जो एक सुनिश्चित होता है ना, एक वेल डिफाइंड, जैसे अपने कान में मान मतलब नाक पे बच्चों अपने खुजली हो रही है तो नाक पे खुजली होने का एक तो अपन डायरेक्ट लगा लेते हैं और एक हाथ हाथ को मोड़ के फिर खुजालना बच्चों, तो थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है ना बच्चों, तो वो अनकन्वेंशनल मेथड हो जाता है। ऐसे घुमा के फिर वो करना बच्चों, नाक को खुजालना है ना बच्चों, तो वो अनकन्वेंशनल हो गया। तो सुनिश्चित करूँगा मतलब है कन्वेंशनल मेथड है ना, जो तरीके से है वो, ठीक है। अब ऐसे नहीं बच्चों, जैसे मान लो कि कोई बच्चा ऐसे ही बना के फिर और खींच के फिर ऐसे करके फिर ऐसे करके, थोड़ा अनकन्वेंशनल मेथड है ना, ऐसा कुछ नहीं है बच्चों। तो सुनिश्चित क्रम में व्यवस्थित संख्या हो या अवयव हो जो आयताकार व्यू में लिखी हो क्या कहलाती है, matrix कहलाती है बच्चों, ठीक है। जैसे बच्चों, अच्छा इसका नोटेशन अपन ने बताई दिया बच्चों, संकेत किससे दिखाते हैं इसको, है ना, ये अपने पास नोटेशन है। अच्छा जैसे बच्चों मैं आपको एक उदाहरण लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरे पास बच्चों अवयव को अपन इंग्लिश में एलिमेंट बोलते हैं, मान लो मेरे पास ये एट एलिमेंट है ना बच्चों, मान लो ये मेरे पास कितने हैं, ये कोई एट एलिमेंट है ना, ये एलिमेंट है या अवयव है, ठीक है, एट एलिमेंट्स। अब इनको मुझे क्या करना है बच्चों, इनको मुझे अरेंज करना है, एक आयताकार व्यू में अरेंज करना है, ठीक है बच्चों। तो आयताकार व्यू में अरेंज करने के लिए अलग अलग टाइप के बच्चे होते हैं, अलग अलग दिमाग लगाएंगे बच्चों। एक बच्चा मुझ एक बच्चा बोलेगा कि गुरुजी मैं इसको क्या करूँगा, पूरी की पूरी एक पंक्ति में ही लिख दूंगा, सबकी सब क्या लिख दूंगा, एक पंक्ति में, पंक्ति में, है ना बच्चों। यानी वो क्या करेगा, एक बच्चा आएगा जो उठा के एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसको क्या कर देगा, एक पंक्ति में अरेंज कर देगा, ये लो हो गया काम इसका, ठीक है। तो उसने अच्छे क्रम में, मतलब उसका ये एक वो जो बालक जिसने इसको किया ना, वो उसका सुनिश्चित क्रम है एक पंक्ति में करना। अच्छा बच्चों ऐसे ही मान लो कोई एक अलग बच्चा है, वो कहेगा बच्चों, वो कहेगा कि गुरुजी मैं तो इसको स्तंभ में करूँगा, हाँ, तो वो बच्चा क्या करेगा, इसको स्तंभ में अरेंज कर देगा सारे के सारे को, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, उसने क्या करा, सबको एक स्तंभ में अरेंज कर दिया, ठीक है बच्चों, ऐसे कर सकता है वो बच्चा। अच्छा अच्छा बच्चों कई जो है और कई बच्चे आएंगे तो वो क्या करेंगे, नहीं गुरुजी मैं दो पंक्ति दो स्तंभ में करूँगा, कोई बोलेगा नहीं गुरुजी मैं तीन पंक्ति और पांच स्तंभ में करूँगा, तो ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं बच्चों। देखो पॉसिबल कैसे, देखो बच्चों यहाँ देखो कितनी पंक्ति है, एक पंक्ति है, ठीक है बच्चों, एक पंक्ति है, और कितने कॉलम आ गए बच्चों, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कॉलम आ गए। तो इसका मतलब बच्चों जब अपन आव्यूह को जब अपन लिखते हैं ना, आव्यूह को, तो आव्यूह को लिखते समय अपन एम क्रॉस एन यानी उसका क्या डिसाइड करते हैं, उसका क्रम डिसाइड करते हैं, यानी उसका ऑर्डर डिसाइड करते हैं बच्चों।
बच्चों जो अपन आ, कोई भी अवयव को लेके आव्यूह का निर्माण कर रहे हैं ना बच्चों, तो सबसे पहले अपन को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उस आव्यूह का क्रम डिसाइड करना पड़ेगा, ऑर्डर डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे ये अवयवों को किस कितने बाई कितनी पंक्ति या आव्यूह में मुझे इसको रीअरेंज करना है, पंक्ति या स्तंभ में रीअरेंज करना है ना बच्चों। तो यहाँ अपन एम क्रॉस एन में करेंगे। और बच्चों ये जो एम होगा ना, ये एम तो कहलाएगा पंक्ति, नंबर ऑफ रोज है ना बच्चों, यानी कितनी पंक्ति है, और ये जो एन है ये कहलाएगा स्तंभ है ना बच्चों, कितने स्तंभ है। तो पंक्ति पहले आएगी, स्तंभ बाद में आएगा, ठीक है बच्चों। इतना are you getting my point बच्चों? ओके बच्चों ना, पंक्ति को बच्चों अपन इंग्लिश में बोलते हैं रोज है ना बच्चों, तो अपन इसके आर से डिनोट करेंगे। ऐसे स्तंभ को बच्चों अपन क्या बोलते हैं, कॉलम बोलते हैं बच्चों, क्या बोलते हैं, कॉलम है ना, कॉलम, ठीक है बच्चों। तो इसलिए इसके सी से अपन इसको डिनोट करेंगे, ठीक है बच्चों, समझ आया। और दूसरी चीज बच्चों, ये जो आव्यूह है ना बच्चों, ये जो आव्यूह है, इस आव्यूह को अपन हमेशा कैपिटल लेटर से डिनोट करेंगे, capital A, capital B, capital C, ऐसे कैपिटल लेटर से अपन इसको डिनोट करते हैं, ठीक है। अब बच्चों देखो, अपन बात करते हैं वही जो बालक थे, एक बालक ने पंक्ति में एक ने स्तंभ में कर दिया, तो उसका क्रम कितना हो गया, एक क्रॉस आठ, यानी पंक्ति कितनी है एक, स्तंभ कितने हैं आठ है ना बच्चों। ऐसे एक ने करा स्तंभ में, तो पंक्ति कितनी है अब इसकी एक, one two three four five, तो एट पंक्ति है। कॉलम कितना है बच्चों, एक कॉलम है उसने, तो इसका ये हो गया। अब बच्चों अपन ये देखेंगे जो क्रम होता है ना बच्चों, जो ऑर्डर होता है आव्यूह का, वो आव्यूह के ऑर्डर को गुना करके उतने ही आव्यूह आने चाहिए। नहीं समझ में आया बच्चों? देखो कितने एलिमेंट है अपने पास, एट एलिमेंट है ना बच्चों। तो अपन ने जो ऑर्डर बनाएंगे ना, अपन जो भी आव्यूह बनाएंगे, जो भी आव्यूह का निर्माण करेंगे, चक्रव्यूह का निर्माण करेंगे, उसके ऑर्डर को जब अपन ये ऑर्डर को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों वो एट ही आना चाहिए। तो देखो एट आ रहा है, एट आ रहा है। अब जैसे एक बच्चा बोलता है कि गुरुजी मैं तो दो इंटू चार का करूँगा, तो वो बना सकता है दो इंटू चार का आव्यूह। क्यों, दो इंटू फोर करो तो कितना आ गया, एट आ गया, एट ही एलिमेंट थे। अच्छा कई बच्चे बोलते हैं कि गुरुजी मैं इसको चार इंटू टू में करेंगे, हाँ कर सकते हो, एट एट एलिमेंट। अच्छा कई बोलेंगे गुरुजी मैं तीन इंटू पाँच में करूँगा, तो वो ये वाला आव्यूह नहीं कर सकते। क्यों, क्योंकि तीन इंटू पाँच कितना गए, फिफ्टीन। तो तीन इंटू पाँच के आव्यूह का निर्माण करने के लिए उसको कितने एलिमेंट चाहिए बच्चों, फिफ्टीन एलिमेंट चाहिए ना बच्चों। तो अब ये तो है नहीं कि एट के बाद जीरो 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 लगा देंगे, ऐसा आपको नहीं करना है बच्चों। तो बच्चों ये समझ में आया आपको कि आ, आ, कितने बाई कितने का आव्यूह अपन को बनाना है, कैसे डिसाइड करेंगे, जितने एलिमेंट होते हैं ना बच्चों। तो आव्यूह के ऑर्डर्स को जब अपन मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करके यदि उतने ही अवयव आ रहे हैं तो इसका मतलब अपन वो वाला आव्यूह का निर्माण कर सकते हैं, नहीं आ रहा तो नहीं कर सकते। तो ये कर सकते हैं वन इंटू एट का, एट इंटू वन का कर सकते हैं, टू इंटू फोर का, फोर इंटू टू का कर सकते हैं। किसके लिए, केवल ये एट एलिमेंट को यदि मुझे रीअरेंज करना है तो कितने प्रकार के आव्यूह मैं बना सकता हूँ। समझ में आया बच्चों?
ओके मेरे बच्चों, ओके मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। नोटेशन समझ में आ गए बच्चों, परिभाषा समझ में आ गई, ये अरेंजमेंट समझ में आ गया। अब अपन बात करेंगे बच्चों सिंपल क्या, कुछ बेसिक सी बातें। तो सबसे पहले बच्चों अपन स्टार्ट करेंगे सारणिक और matrix के बारे में ना बच्चों। तो बच्चों देखो सारणिक, हल्की सी बेसिक बातें करेंगे, ध्यान रखने योग्य बच्चों। बेसिक सी सारणिक के बारे में बेसिक सी बातें करेंगे, बाद में अपन सारणिक को भी करेंगे बच्चों। सारणिक खुद अपने आप में आठ से नौ लक्ष्य लेगा बच्चों, है ना, तो उसको भी इसमें अपन कवर करेंगे। सारणिक बहुत है ना। तो सारणिक क्या होता है बच्चों? सारणिक एक गणितीय मान होता है। जो सारणिक को हल करने पे क्या आता है, एक मान आता है बच्चों, ठीक है। और आव्यूह क्या होता है बच्चों? आव्यूह जो होता है वो क्या होता है, एक आव्यूह एक अरेंजमेंट होता है बच्चों, ठीक है। आव्यूह क्या होता है, एक अरेंजमेंट होता है सिंपल। किसका? एलिमेंटों का, है ना। किसका अरेंजमेंट होता है? एलिमेंट्स का, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब बच्चों देखो आव्यूह का जो ऑर्डर होता है, यानी क्रम जो होता है, ऑर्डर होता है, ऑर्डर जो होता है इसका वो होता है एम क्रॉस एन, है ना। ऑर्डर एम क्रॉस एन में आ, बच्चों ये जो एम है ना, m not equal to n और एम इक्वल टू एन, दोनों ही केस पॉसिबल है ना बच्चों। किसमें? आव्यूह में। आव्यूह में हो सकता है बच्चों। जब एम इक्वल टू एन होगा बच्चों, इसका मतलब पंक्ति, नंबर ऑफ पंक्ति नंबर ऑफ रोज और number of column, number of column क्या हो जाएंगे? समान हो जाएंगे ना बच्चों। जब ये पंक्ति और स्तंभ समान हो, एम बराबर एन का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रोज क्या हो जाती है, समान हो जाती है। और m not equal to n का मतलब क्या है कि पंक्ति, पंक्ति और स्तंभ की संख्या क्या नहीं है, बराबर नहीं है ना। सारणिक क्या होता है, गणित के एक गणित का मान होता है सिंपल। और इसका जो ऑर्डर होता है ना बच्चों, इसका जो ऑर्डर होता है वो होता है समान पंक्ति और समान, यानी इसके ऑर्डर को केवल अपन ये लिखे हैं कि टू ऑर्डर की सारणिक, थ्री ऑर्डर की सारणिक, केवल ये लिखा जाता है। टू ऑर्डर की सारणिक का मतलब two into two, three order की सारणिक का मतलब थ्री इंटू थ्री। कभी भी ऐसे नहीं आएगा डेढ़ ऑर्डर की सारणिक डेढ़ इंटू डेढ़, ऐसा नहीं है बच्चों, है ना। या ऐसे नहीं आएगा दो इंटू तीन सारणिक। आव्यूह में आ सकता है बच्चों, आव्यूह में चलेगा, आव्यूह का ऑर्डर ही ऐसा होता है, बराबर में भी चलेगा और अ बराबर में भी चलेगा, मतलब अनइक्वल में भी चलेगा। लेकिन सारणिक में हमेशा क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। अब बच्चों आव्यूह जो होता है ना, जिसमें पंक्ति और स्तंभ बराबर होता है, उसको अपन बोलते हैं वर्ग आव्यूह। क्या बोलते हैं बच्चों उसको? वर्ग आव्यूह।
क्या बोलते हैं अपन उसको? वर्ग आव्यूह। अब बच्चों देखो मैं इंटरेक्ट कर रहा हूँ, इंटरलिंक कर रहा हूँ बच्चों इसको। आपसे बोला जाएगा, आपसे बोला जाएगा क्या मैं आव्यूह का सारणी निकाल सकता हूँ? मे बी और मे not be. जैसे आपसे बोला जाएगा क्या मैं किसी भी आव्यूह का सारणिक निकाल सकता हूँ? नो। और ये आपसे क्वेश्चन बोला जाएगा क्या मैं किसी भी आव्यूह का सारणिक निकाल सकता हूँ? तो आपका क्वेश्चन होगा नो। ठीक है, क्यों किसी भी आव्यूह का तो नहीं निकाल सकते बच्चों अपन, केवल किसका निकाल सकते हैं? जिसके पंक्ति और स्तंभ बराबर होते हैं ना। तो जिसकी, अब आपने बोलो क्या मैं वर्ग आव्यूह का सारणिक निकाल सकता हूँ? वर्ग आव्यूह का सारणिक, हाँ, क्योंकि वर्ग आव्यूह का सारणिक, वर्ग आव्यूह क्या होता है? जिसके पंक्ति और स्तंभ बराबर होते हैं। तो पंक्ति और स्तंभ बराबर होते हैं, यानी जैसे मैंने फॉर एग्जांपल मैंने आपको दे दिया, जैसे दो बाई दो की मैंने एक आव्यूह बना दी, जैसे मैंने लिखा टू फोर थ्री वन, ये एक आव्यूह टू बाई टू का है ना, पंक्ति और स्तंभ समान है। कैपिटल लेटर में लिखते हैं, जैसे कोई कैपिटल लेटर्स ए, ये कोई आव्यूह बना लिया। ठीक है बच्चों, अब मुझे इसका सारणी निकालना है। क्या मैं सारणी निकाल सकता हूँ? जी बिल्कुल निकाल सकता हूँ, क्योंकि ये कैसी वर्ग आव्यूह, मतलब कौन सी आव्यूह है ये? वर्ग आव्यूह। तो इसका सारणी कैसे निकाल, सारणी को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? इस प्रकार रिप्रेजेंट करते हैं, टू फोर थ्री वन ऐसे लिखते हैं। फिर क्या लिखेंगे बच्चों, पहले ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, टू फिर माइनस लगाएंगे, फिर फोर और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व। अब ये कैसे आया ये अभी अपन बाद में सीखेंगे बच्चों, है ना। वैसे आपने फिजिक्स में इसको डिस्कस कर लिया होगा कैसे सारणिक ऐसे करके ऐसे गुना करना, ये तो आपने सीख लिया होगा, नहीं भी सीखा तो अपन अभी आगे पढ़ेंगे, तो don't worry about this, है ना बच्चों। तो ये समझ में आ गया बच्चों, सारणिक क्या होता है, एक मान होता है और इसका ऑर्डर हमेशा अपन two order, three order, four order ऐसे बोलेंगे। क्यों बोलेंगे? क्योंकि इसके पंक्तियों समान होते हैं, तो आप टू इंटू टू की जगह आप टू ही बोल दो। आव्यूह क्या होता है, एक अरेंजमेंट होता है एलिमेंटों का, और इसका जो क्रम होता है ना बच्चों ऑर्डर, वो एम क्रॉस एन से दिखाते हैं। एम और एन बराबर भी हो सकते हैं और मे not be equal हो सकते हैं। जब इक्वल होंगे तो उन्हें अपन बोलेंगे वर्ग आव्यूह। फिर अपन बोलते हैं क्या, क्या सभी आव्यूह का सारणी निकाल सकते हैं? नहीं निकाल सकते। क्या आव्यूह का सारणी निकाल सकते हैं? मे बी और मे not be, है ना बच्चों। क्या वर्ग आव्यूह का सारणी निकाल सकते हैं? ऑलवेज ट्रू, हमेशा सही है, वर्ग आव्यूह का सारणिक अपन निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये पहला पॉइंट की बात हो गई। अच्छा बच्चों, दूसरा पॉइंट अपन बात करेंगे बच्चों, जैसे आपको मान लो आपको एक आव्यूह का अरेंजमेंट करना है, क्या करना है, एक आव्यूह का निर्माण करना है बच्चों, एक आव्यूह का निर्माण करना है। लेकिन आव्यूह के निर्माण के टाइम आपके पास जो एलिमेंट है, एलिमेंट है वो एलिमेंट मान लो कितने आपके पास, सौ, दो सौ, हज़ार, दो हज़ार, मान लो ऐसे है, ठीक है, इतने सारे एलिमेंट है ना। अब इनको आपको क्या करना है, अरेंज करना है। तो बच्चों इनको जब आप अरेंज करोगे तो ऐसे थोड़ी अब आप एक एक आव्यूह को बैठा बैठा के करोगे। आज का टेक्नोलॉजी का ज़माना है बच्चों, तो टेक्नोलॉजी के ज़माने में अपन क्या करते हैं, एक कोड बनाते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं। क्या करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं। तो ऐसे ही बच्चों जब आव्यूह के निर्माण के टाइम यदि एलिमेंट ज़्यादा है तो अपन एक कोड बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, कोड बना लेते हैं। तो कोड कैसे लिखेंगे, तो जैसे मान लो सौ, दो सौ, हज़ार, दो हज़ार, ये कुछ है ना बच्चों। तो जैसे सौ है, सौ एलिमेंट की मुझे आव्यूह बनाना है तो पहले मैं लिखूँगा आव्यूह ए लिख दूँगा बच्चों, क्या लिख दूँगा मैं, ए, है ना बच्चों। अब एलिमेंट कितने बैठाने हैं, सौ, तो सौ एलिमेंट को मैं ऐसे ना लिख के मैं क्या लिखूँगा, स्मॉल ए आई जे, है ना बच्चों। एलिमेंट को अपन स्मॉल ए आई जे और ऐसे आयताकार बॉक्स बना लेंगे बच्चों, और क्या लिखेंगे यहाँ, एम इंटू एन, ये लिखेंगे बच्चों, ठीक है। अब बच्चों ये जो एम इंटू एन है ना, अब देखो एम और एन का ऑर्डर डिसाइड होगा बच्चों। जैसे अब मैंने सौ का बोला, मान लो मैं बच्चों मैं सौ का नहीं कह रहा, मैं आपसे कह रहा हूँ एम इंटू एन की ऑर्डर में, एम इंटू एन के ऑर्डर में मुझे अनंत एलिमेंट बताने हैं। कितने एलिमेंट बताने हैं, अनंत। तो वो अनंत का कोड ऐसा हो जाएगा M into N A I J M into N, है ना। सॉरी बच्चों, सॉरी सॉरी बच्चों, अनंत तो वेल डिफाइन अनडिफाइंड हो जाएगा बच्चों, अनंत नहीं, कुछ डिफाइंड वैल्यू निकालनी है ना, कुछ डिफाइंड एलिमेंट को मुझे बैठाना है ना। तो <clears throat> डिफाइंड का मतलब होता है M N, M N element को बैठाना है ना बच्चों। तो M M into N matrix में एम एन डिफाइंड एलिमेंट को मुझे क्या करना है, इसमें अरेंज करना है, यानी बनाना है, ऐसे नहीं हुआ। तो बच्चों देखो मैं क्या लिखूँगा, एक कोड बनाऊँगा। तो कोड क्या लिख दिया मैंने कि एक आव्यूह बनाना, एक आव्यूह बनाया, उसका नाम दे दिया मैंने ए दे दिया है ना। एक आयताकार बॉक्स बनाया ए आई जे, ये अवयव को भरने काम आता है ए आई जे, ठीक है बच्चों। ए आई जे डिसाइड होगा, ए आई जे क्या होगा, कैसे भरना है वो बाद में बताएँगे बच्चों, ठीक है। वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बता देंगे अपन कौन कौन से अवयव बैठाने। एम इंटू एन इस अवयव का क्या है, ऑर्डर है बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पे जहाँ वेयर एम डिसाइड करना, एम क्या होगा, तो बच्चों देखो यदि मान लो मैंने बोला कि ये इसको एक बार बच्चों अपन ओपन कर लेते हैं थ्री बाई थ्री के लिए, थ्री बाई टू के लिए ओपन करता हूँ इसी को, इसी को थ्री बाई टू के लिए ओपन करूँगा तो थ्री क्या हो गई इसमें रोज हो गई, और टू क्या हो गया इसमें कॉलम हो गया, यानी तीन तो रोज है ना बच्चों, तीन तो रोज है और दो क्या है इसमें कॉलम है। तो इतना तो अपन लिख ही सकते हैं, हाथ से ही बना सकते हैं इसको तो, है ना, कोड वोड की जरूरत ही नहीं है इसको, तो अपन हाथ से ही बना लेंगे। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे कोई अवयव बैठाना है मुझे ए वन वन है ना, तो वन यानी आई के वैल्यू पहले वन डिसाइड कर देंगे, तो आर के वैल्यू वन डिसाइड कर देंगे तो पहली पंक्ति का मतलब है ना। आई की वैल्यू दो डिसाइड कर देंगे इसका मतलब दूसरी पंक्ति में, आई की वैल्यू तीन डिसाइड कर देंगे इसका मतलब तीसरी पंक्ति में, ठीक है बच्चों। जे की वैल्यू वन डिसाइड कर देंगे इसका मतलब पहले स्तंभ में, जे की वैल्यू टू डिसाइड कर देंगे इसका मतलब दूसरे स्तंभ में, बस इसके अलावा तो नहीं आएगा। तो देखो ए वन वन पहली पंक्ति के दूसरे स्तंभ तो ए वन टू बोलेंगे, अच्छा दूसरी पंक्ति के पहले स्तंभ तो ए टू वन अब बोलेंगे। मतलब ये क्या है, ये है एक स्थान, ये ए वन वन क्या है मतलब ए वन वन एक स्थान है।
एड्रेस होता है ना बच्चों, तो ये एक ए वन वन क्या है, एक एड्रेस है। कौन सा एड्रेस है, पहली पंक्ति के पहले स्तंभ। तो जैसे मैंने यहाँ बोला कि ए वन वन की वैल्यू मुझे दो रखनी है, तो इसका मतलब जैसे मैंने ए वन वन की वैल्यू दो है तो इसका मतलब क्या होगा कि पहली पंक्ति और पहले स्तंभ में जो अवयव है, जो स्थान है, उसमें अपन क्या जाके बैठा दो, दो जाके बैठा दो। बच्चों समझ में आ गए ना ये चीज़ें। ऐसे ही इसका स्थान का नाम क्या है, ये स्थान के नाम दे रहा हूँ बस मैं, ये केवल है ना, अवयव नहीं है ये। आ, जो यहाँ पे बाहर जो अवयव है ना, उनको कहाँ बैठाना है, कौन से एड्रेस पे बैठाना है, वो एड्रेस है बच्चों ये। ऐसे ही दूसरी पंक्ति के दूसरे स्तंभ में, तीसरी पंक्ति के पहले स्तंभ में, तीसरी पंक्ति के दूसरे स्तंभ में। ठीक है बच्चों, तो ये अपने पास कोड हो गया। तो ऐसे ही जहाँ ये है आई जे, तो मैं आई की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होती है, एक से स्टार्ट होती है और कहाँ तक जाती है, दिए गए एम तक। जो ऑर्डर ना, जैसे तीन है तो आई की वैल्यू कहाँ से गई, एक से लेके तीन तक गई है ना बच्चों, समझ में आ गया उतना ओपन। एंड ऐसे ही एन, तो जे की वैल्यू कहाँ तक जाएगी, एक से लेके और दिए गए एन तक जाएगी। तो ये अपने पास होगा। जैसे इसका मुझे लिखना है तीन बाई कोस, तीन बाई टू का लिखना था, तो मैं कैसे लिखूंगा, वन आई थ्री है ना, और इसके दो के लिए क्या लिखूंगा, one greater than and equal to J, sorry one less than और equal to J and and less than equal J less than equal to two. तो जे कहाँ तक जाएगा, टू तक, एक से टू तक। तो जे देखो, जे एक से लेकर टू तक है, एक से लेकर टू तक, एक से लेकर टू तक। समझ में आया बच्चों। और A one one, A two, A one two, A two one, A two two, A three one, A two three, ये क्या है, एड्रेस है ना, ये क्या है, एड्रेस है, यानी कौन से अवयव को कौन से एड्रेस से बैठाना है। जैसे मैंने बोला कि A three two is equal to two, इसका मतलब क्या है कि दो जो है ना, दो, ये दो जो अवयव है इसको कहाँ बैठाना है, इसको बैठाना है तीसरी पंक्ति के दूसरे स्तंभ की जगह पे जाके बैठाओ। तो तीसरी पंक्ति के दूसरे स्तंभ, तीसरी पंक्ति के दूसरे स्तंभ पे अपन किसको बैठा देंगे, दो को, तो दो आके यहाँ बैठ जाएगा। समझ आया बच्चों। तो ये तो कब है बच्चों, ये तो अपने पास हैंड मेकिंग आव्यूह है बच्चों। ये तो क्या है, हैंड मेकिंग आव्यूह, यानी हाथ से बनाई गई आव्यूह। और कैसे बना ली अपन ने, थ्री बाई टू, बहुत छोटे क्रम की है ना, इसलिए बना ली। लेकिन बच्चों ये जो है ना, ये ये कैसी है, कंप्यूटराइज बनाई आव्यूह। ये क्या है, कंप्यूटराइज बनाई आव्यूह है ना, इसको अपन बोलते हैं कोडिंग। क्या बोलते हैं अपन इसको, कोडिंग। तो अपन ने इसकी कोडिंग कर दी बच्चों। अब कोडिंग में एम के लो तीन दो जो भी डालना है, हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार जो आपको डालना है वो अपन डाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो are you getting my point बच्चों। चलो अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं बच्चों। जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिखा, मान लो मुझे थ्री बाई टू क्रम की क्रम की आव्यूह का निर्माण करना है। थ्री बाई टू क्रम की आव्यूह का निर्माण करो।
थ्री बाई टू क्रम की आव्यूह का निर्माण करो, है ना। और इसमें आपको दे दिया A I J is equal to आपको दे दिया आई प्लस के टू जे। अब बच्चों ये क्या दे दिया, ये आपको दे दिया मेरे प्यारे बच्चों अवयवों का मान, यानी यहाँ से अवयवों का मान निकालना है, ऐसे ऐसे अवयवों का मान निकालना। तो थ्री बाई टू क्रम की आव्यूह बना दी। तो बच्चों थ्री बाई टू क्रम की आव्यूह अपन बना सकते हैं। ये तीन तो क्या है इसमें पंक्ति है और दो क्या है इसमें कॉलम है, तो, तो हैंड मेकिंग हो गई ना। और इस आव्यूह का नाम दे दो ए दे दो, तो कोई ए दे दिया। अब हैंड मेकिंग आव्यूह बना लो बच्चों, तीन पंक्ति बनानी है, दो स्तंभ, तो थ्री बाई टू यही है ना बच्चों। A one one, A one two, A two one, A two two, A three one, A three two, ये बना लिया अपन ने हैंड मेकिंग आव्यूह थ्री बाई टू। अब ये तो बच्चों अपन ने स्थान दिए है ना, ये तो एड्रेस दिए है ना। अब इन एड्रेस को अपन को फिल करना है, अवयव भरने हैं, तो अवयव किसके अकॉर्डिंग भरेंगे, इसके अकॉर्डिंग भरेंगे। तो बच्चों इसके अकॉर्डिंग अवयव कैसे भरेंगे, यानी जो जे है ना, जे का डबल करेंगे और आई उसमें जोड़ देंगे। जैसे मान लो मुझे है ए टू टू, तो ए टू टू में कौन सा अवयव आ रहा है, यानी दो जे, जे का डबल, तो दो का डबल कितना हो गया चार, और आई जोड़ दो, आई कितना है टू, तो छः, यानी ए टू टू वाले स्थान पे क्या बैठाना है मुझे, छः बैठाना है। अब बच्चों ये कोडिंग हो गई बच्चों, ये कंप्यूटराइज कोडिंग हो गई, समझ पा रहे हो आप। मैं इसकी जगह ए आई जे की जगह कुछ भी डाल दो आई प्लस के, लेकिन वो जो फंक्शन होगा वो आई जे का होगा, किस रूप में होगा वो आई जे में, क्योंकि आई जे की तो वैल्यू अपन को मालूम है ना, आई जे। मेरे बच्चों समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है बच्चों। अब बच्चों ऐसे ही मान लो मुझे ए टू वन की जगह बताना है, तो ए टू वन की जगह क्या बताऊंगा, ये फंक्शन क्या है कि जो जे है ना उसका डबल करो, तो वन का डबल कितना है टू, और आई कितना है टू जोड़ दो तो कितना गया फोर, तो फोर बैठाना है। तो अतः तो बच्चों तो अपन बनाएंगे तो बनाते चलो इसका आव्यूह, तो आव्यूह ए जब अपन बनाएंगे तो बना लो बच्चों, बनाते हैं बच्चों। तो देखो ए वन वन वाले स्थान पे बैठाना है, तो ए वन वन वाले के ए वन वन वाले स्थान पे क्या बैठाना है, वो वाला वे बैठाना है, कौन सा वाला कि जो पीछे वन, वन का डबल करेंगे कितना है टू, उसमें क्या जोड़ेंगे एक, तो तीन, तो तीन बैठाओ इसकी जगह, इसमें क्या बैठाना है तीन। ऐसे ही ए वन टू की जगह क्या बैठाना है, आ, जो जे ना दो, इसका डबल करके जोड़ दो तो पाँच बैठाना है। ऐसे इसमें डबल वन का डबल करके टू, टू में टू जोड़ेंगे तो चार, ऐसे इसमें टू का डबल करके चार, चार में दो जोड़ेंगे तो छः, ऐसे वन का डबल टू, टू में तीन जोड़ेंगे तो पाँच, ऐसे टू का डबल फोर, फोर में तीन जोड़ेंगे तो सेवन। तो बच्चों ये बन गई अपने पास आव्यूह। अच्छा बोर्ड में ऐसे ही सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एक नंबर का बच्चों। तो बच्चों ये जो एक्सरसाइज तीन rbse की बोर्ड में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों तीसरी एक्सरसाइज में से, वो एक तो बच्चों एक नंबर का पूछा जाएगा आपसे, एक से लेके दस के क्वेश्चन एक एक नंबर के आते हैं बच्चों, तो उसमें आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसमें ऐसे ही क्वेश्चन आपसे बोला जाएगा। एक कोड दे देगा बच्चों, उस कोड से आपको एक आव्यूह बनानी है, ठीक है बच्चों। और एक आता है बच्चों दो नंबर का, तो दो नंबर का तो ऐसे मिला, दो नंबर का जो क्वेश्चन आता है वो एक से लेके सॉरी ग्यारह से लेके पंद्रह के बीच में आपको मिल जाएगा, या तो क्वेश्चन नंबर तेरह या क्वेश्चन नंबर चौदह होगा जो इसी के ऊपर होगा। सिंपल सा बच्चों, बोर्ड में तो बच्चों देखो इतना सिंपल है, यदि आप दो बत्ती दो बत्ती भगवान के आगे लगा दो ना बच्चों और अच्छे से पढ़ लो तो मे बी बच्चों 95 प्लस नंबर आपके आ जाएँगे। हंड्रेड की तो बच्चों मैं खुद भी गारंटी नहीं ले सकता, क्यों मेरे ही नहीं आए तो मैं आपको गारंटी कैसे ले सकता हूँ, क्योंकि हंड्रेड नंबर लाना वो क्या करता है बच्चों, उस समय टीचर के ऊपर डिपेंड करता है ना बच्चों। मान लो टीचर लड़ाई करके चेक कर रहा हो बच्चों, हाँ ना, होम मिनिस्टर से लड़ाई करके फिर चेक कर रहा हो, तो वो सारा गुस्सा किसके ऊपर निकालेगा, आपकी कॉपी के ऊपर निकालेगा। तो ऐसे ही होता है बच्चों, उस समय क्या है क्या नहीं है। अच्छा exam हॉल में अपन exam दे रहे हैं, अपना दिमाग हो सकता है उस समय कहीं दूसरी जगह डाइवर्ट हो गया हो, तो मिस हो गया हो क्वेश्चन करने में एक नंबर का, तो नंबर हंड्रेड में से हंड्रेड बच्चों नंबर आने के लिए थोड़ी सी अपन को कंसंट्रेशन जो होती है अब उसको इम्प्रूव करना है बस, और कुछ नहीं, और राइटिंग को इम्प्रूव करना है, आ जाएँगे बच्चों, ठीक है। आ, अब बच्चों ये अपने पास ये समझ में आया बच्चों। अब देखो बच्चों थोड़ा सा अपन इसमें परम्यूटेशन एंड कम्यूटेशन जो पीएनसी हो ना बच्चों, ग्यारहवीं क्लास में जो पीएनसी पढ़ा है, थोड़ा सा अपन उसके ऊपर एक क्वेश्चन लगा देते हैं, क्योंकि अब आप बोलोगे गुरु जी क्या फाउंडेशन का था अपन, तो ये बिल्कुल फ्री वाले चल रहे हैं अपन तो, तो अब फाउंडेशन के बच्चों अपन इसको किससे लिंक कर देते हैं मेरे प्यारे बच्चों, मैं इसको लिंक कर देता हूँ किससे, पीएनसी वाले कॉन्सेप्ट से। तो आओ बच्चों देखो, जैसे मान लो बच्चों आपसे क्वेश्चन बोला गया, <clears throat> आपसे क्वेश्चन बोला है बच्चों कि 40 अवयव आपको दे रखे ना, 40 अवयव की सहायता से 40 अवयवों को लेकर 40 अवयवों को 40 अवयवों को लेकर कितनी संभावित क्रम की, कितनी संभावित क्रम की आव्यूह का आव्यूह का निर्माण कर सकते हैं ना बच्चों, आव्यूह का निर्माण कर सकते हैं ना। तो बच्चों क्या क्वेश्चन बोला है कि total number of possible a orders, total number of possible order Of matrices which can be found using these element है ना बच्चों। तो 40 अवयवों से लेकर कितने पॉसिबल ऑर्डर की matrix अपन बना पाए ना, तो ये आपको दिया। तो बच्चों देखो 40 अवयवों को लेकर, तो ये बच्चों देखो अपन कैसे क्या करना है। तो सुनो बच्चों, आपके पास 40 एलिमेंट है, तो माना मैंने कितने एम क्रॉस एन, ऐसे ही ना बच्चों, एम क्रॉस एन ही करना है अपन को। तो बच्चों देखो एम क्रॉस एन में पहले मैं सिंपल सी बात कर देता हूँ, 40 के लिए तो अपन सिंपल कर लेते हैं बच्चों। एम क्रॉस एन करके क्या आना चाहिए, 40 आना चाहिए अपने पास, क्या आना चाहिए, 40। तो बच्चों देखो मैं एक इंटू चालीस कर लूँ, चालीस आ जाएगा, चालीस इंटू एक कर लूँ तो चालीस आ जाएगा, है ना बच्चों। अब या मैं इसको कर लेता हूँ दो इंटू बीस कर लूँ तो चालीस आ जाएगा, बीस इंटू दो कर लूँ तो चालीस आ जाएगा ना बच्चों। और देखो दस इंटू चार कर लूँ तो चालीस आ जाएगा, चार इंटू दस कर लूँ तो भी कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा, है ना बच्चों। और बोलो बच्चों आठ इंटू पाँच कर लूँ तो भी चालीस आ जाएगा, पाँच इंटू आठ कर लूँ तब भी चालीस आ जाएगा। तो तो कितने संभावित क्रम के आव्यूह बना सकते हैं अपन, आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो इतने क्रम के अपन क्या बना सकते हैं बच्चों, आव्यूह बना सकते हैं, तो आठ आव्यूह। तो इसका आंसर कितना जाएगा, आठ। अब आप बोलो गुरु जी इसमें कहाँ का पी एंड सी लगाया आपने? अरे बच्चों ये तो मैंने ऐसे कैलकुलेट करने, चालीस की जो सौ दे दे, हज़ार दे दे, दो हज़ार दे दे, तो करोगे क्या आप ऐसे उसके फैक्टर नहीं कर पाओगे ना बच्चों। तो उसके लिए आप क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको प्राइम फैक्टर निकाल लो। क्या निकाल लो बच्चों, इसकी प्राइम फैक्टर ना, जो दिए गए अवयव है ना उनके प्राइम फैक्टर निकाल लो। तो बच्चों एम इंटू एन है ना बच्चों, तो एम प्लेस और एन प्लेस, ये दो प्लेस हो गए ना, है ना। अब देखो ये तो अपन ने ऐसे कैलकुलेट कर लिया, लेकिन बड़े हो तो कैसे करना है, तो उसके लिए देखो अपन प्राइम फैक्टर बनाएंगे चालीस के, तो चालीस के प्राइम फैक्टर बनेंगे तो दो इंटू दो इंटू दो, यानी दो इंटू दो इंटू दो तीन बार और पाँच, तो हो गए चालीस बच्चों। तो यानी दो कितनी बार है, तो दो है, दो है तीन बार है ना बच्चों, तीन बार अवेलेबल है। और पाँच है कितनी बार, एक बार अवेलेबल, ठीक है बच्चों। अब मुझे पी एन सी बनाना है। अब दो स्थान है बच्चों, आपके पास क्या है, दो स्थान। अब बच्चों पहले मुझे, मैं पहले किसकी बात कर लेता हूँ, दो की बात कर लेता हूँ, है ना बच्चों। और चालीस बना किससे, ये दो और पाँच इनको लेना है ना बच्चों। तो पहले मैंने बात की किसकी, दो की। तो पहले स्थान पे बच्चों ऐसा हो सकता है कि जो दो है ना, ये दो कितनी बार है, तीन बार, तो दो कितनी बार है, तीन बार है ना। इसको मैंने पहले स्थान पे भर दिया, भर दिया बच्चों, पहले स्थान में भर दिया ना, तो दो इंटू तीन भर सकता हूँ, कोई दिक्कत हो रही है बच्चों, ठीक है, पहले स्थान में भर सकता हूँ। तो दो को भरने के तरीके इसमें, इसमें भर दिया, तीनों ही इसमें भर दिए, तो इसमें क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है बच्चों। इसमें दो कितनी बार हो गया, जीरो बार। जब तीनों इसमें आ गए तो दो कितनी बार हो गया इसमें, जीरो बार। अच्छा बच्चों ये जो दो है, ऐसे भी तो हो सकता है मैं दो के दो इसके अंदर बैठा दूँ और दो के एक दो इसके अंदर बैठा दूँ, ये भी तो तरीका हो गया। अच्छा बच्चों ऐसे भी तो हो सकता है दो के एक मैं इसमें बैठा दूँ और दो के दो मैं इसमें बैठा दूँ। अच्छा ये भी हो सकता है कि दो के कुछ भी मैं इसमें नहीं बैठाऊँ और दो के तीनों दो मैं इसके अंदर बैठा दूँ। तो कितने तरीके हो गए दो को? तो दो तीन बार है, एम और एन में बैठाने के कितने तरीके हो गए बच्चों? वन टू थ्री फोर। तो कितने तरीके हो गए? फोर तरीके। ठीक है बच्चों, ऐसे मेरे बच्चों पाँच है, पाँच कितनी बार है? एक बार, और कितने स्थान है? दो। तो पाँच को दो स्थानों में बैठाने हैं तो कितने तरीके हो गए? दो तरीके, या तो इसमें या फिर इसमें। तो कितने तरीके हो गए? दो। तो दो जो कि तीन बार है उनको दो स्थानों में बैठाने के कितने तरीके? चार तरीके। पाँच जो कि एक बार है उनको दो स्थानों में बैठाने के कितने तरीके? दो तरीके। तो टोटल कितने हो गए बच्चों? आठ। तो ये आठ है। अब मेरे बच्चे कंफ्यूज हो गए गुरु जी ये क्या रामायण गई। तो बच्चों आपने पी एन सी पढ़ा होगा तो आपको इजी लग रहा होगा, उल्टा आप कह रहे होंगे गुरु जी ऐसे ही क्यों कर रहे हो, आप तो सीधा ही कर लो ना। दो तीन बार है, दो स्थान है, तो कितने बैठाने हैं? चार तरीके। पाँच एक बार है, दो स्थानों में बैठाने हैं तो दो तरीके, टोटल आठ तरीके। और जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा उनको तो ये भी लग रहा होगा अरे गुरु जी ये क्या हो रहा है बच्चों। तो बच्चों को समझ में आया? Are you getting my point? क्या करना है? तो पी एन सी को जो आप बोल देना बच्चों कमेंट सेक्शन में, अपन उसको भी एक बार रिवाइज करा देंगे। ठीक है मेरे बच्चों। अब बच्चों इसी क्वेश्चन में मान लो दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, तो पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन मैंने आपसे बोला गया, मान लो अब ये भर दिया अपन ने, है ना, तो इस प्रकार इस प्रकार कितनी आव्यूह बन गई? आठ। और ये आ <coughs> ये आठ प्रकार के क्रम की आव्यूह बनी और इनके ऑर्डर जैसे मैंने लिखा, पहले आव्यूह का ऑर्डर लिख दिया एक इंटू चालीस, दूसरे का लिख दिया चालीस इंटू एक, ऐसे ही तीसरे का लिख दिया दो इंटू बीस, तो ऐसे आठ होके लिख दिया ना बच्चों। अब इनमें कितने अवयव बैठा है? चालीस। इसमें कितने अवयव है? चालीस। इसमें भी कितने हैं? चालीस। इसमें भी कितने हैं? चालीस अवयव है ना बच्चों। अब आपसे बोला गया है कि total number of matrices, total number of matrices which can be formed using all of these element, all of these element, यानी आपसे ये बोला गया बच्चों कि जो चालीस अवयव है ना, ये चालीस अवयव, इन चालीस अवयवों को भी मैं किस कितने प्रकार से अरेंज कर सकता हूँ इसी में। अरे मेरे बच्चों नहीं समझ में आया। आपसे बोला गया है कि ये जो चालीस अवयवों को भी इसी आव्यूह के अंदर, ये जो एक आव्यूह बना है ना आयताकार आव्यूह, कितने प्रकार से मैं अरेंज कर सकता हूँ इन चालीस को इसमें। तो बच्चों आप ऐसे सिंपल समझना, चालीस डिफरेंट है ये, है ना, चालीस अवयव जो कैसे अवयव है, डिफरेंट डिफरेंट अवयव है बच्चों, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट अवयव है तो चालीस डिफरेंट डिफरेंट अवयव है, मान लो कितने अवयव है? चालीस, है ना। इनको अरेंज करना है तो कितने प्रकार से कर सकता हूँ मैं? फैक्टोरियल चालीस प्रकार से अरेंज कर सकता हूँ। तो इसका मतलब ये जो चालीस अवयव इसके अंदर है उसको अरेंज करने के कितने तरीके? फैक्टोरियल चालीस तरीके।
एज तो फैक्टोरियल चालीस टाइप की कितनी बन जाएगी, matrix बन जाएगी। बच्चों तो जैसे मान लो एक, आ, मैं आपको समझाता हूँ, जैसे मान लो यहाँ पे आ गया अल्फ़ा वन, यहाँ पे आ गया अल्फ़ा टू, यहाँ पे अल्फ़ा थ्री, सो ऑन, ऐसे है ना बच्चों। तो एक तो एक करोड़ चालीस में एक तो ये बन गया, एक करोड़ चालीस में एक तो ये बन गया ना सिस्टमेटिक चालीस चालीस अवयव। अच्छा एक करोड़ चालीस में एक matrix ये भी तो बन सकती है जिसमें अल्फ़ा टू पहले जाए अल्फ़ा वन बाद में जाए, नहीं समझ में आया बच्चों। अच्छा एक करोड़ चालीस में ऐसे भी तो बन सकती है, अल्फ़ा थ्री पहले जाए अल्फ़ा वन बाद में अल्फ़ा टू ऐसे। और बच्चों ये कॉमन कॉमा मत लगाना बच्चों कभी भी, है ना, आव्यूह के बीच में आव्यूह बनाते समय जब आप अवयव लिखते हो ना तो उसमें कॉमा नहीं डालना बच्चों, ठीक है, ये चीज़ आप समझ लेना है ना बच्चों। हाँ इस पेज को सेट कर देते हैं, ठीक है बच्चों। तो कितने तरीके हो गए ऐसे, एक ही तो फैक्टोरियल चालीस प्रकार के, तो फैक्टोरियल चालीस प्रकार की matrix बना सकता हूँ मैं एक क्रॉस चालीस के आव्यूह में। ऐसे इसमें भी कितने फैक्टोरियल चालीस, ऐसे इसमें भी कितने फैक्टोरियल चालीस, तो टोटल कितने अपने पास आठ डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स के ना, और हर एक ऑर्डर्स में कितने प्रकार से अपन अरेंज कर सकते हैं फैक्टोरियल चालीस। तो इसका आंसर कितना जाएगा एट इंटू फैक्टोरियल चालीस प्रकार की अपन matrix बना सकते हैं ना। वापस सुन लो क्वेश्चन क्या है, टोटल नंबर ऑफ मैट्रिसेस, कितने प्रकार के अपन आव्यूह बना सकते हैं which can be formed using all of these element, जो कि सभी चालीस अवयवों से लेके बनाए गई हो। तो टोटल कितनी हो जाएगी आठ इंटू। तो बच्चों समझ में आया। तो आज का लेक्चर जो बच्चों चालीस मिनट का जो हुआ वो थोड़ा सा अपन को बेसिक जो अपन ने बातें की थी, थोड़ी सी सिंपल rbse की कुछ बातें कर ली थी सिंपल सिंपल से बच्चों अपन ने। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अपन को आज इकतालीस मिनट का अपने लेक्चर बनाया है ना बच्चों। कल जो बनेगा वो तीस मिनट में अपन कवर करेंगे और काफ़ी क्वेश्चन को भी अपन इसमें डिस्कस करेंगे। ओके बच्चों, have a good day.
हाँ बच्चों, आपको इस लेक्चर की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, मिल जाएगी। ठीक है प्यारे बच्चों।